साल 2010 में paris में एक 91 साल की बूढ़ी औरत की मौत होती है और उसके बाद उसकी फैमिली को यह पता चलता है कि उसके नाम तो paris में एक फुल्ली फर्निश्ड लग्जरी अपार्टमेंट था जो वर्ल्ड वॉर 2 से कंप्लीटली अनटच था। अब ये आपके और मेरे जैसे लोगों के लिए एक नई बात होगी, राइट? बट paris में ये बिल्कुल नॉर्मल है। आज के तारीख में paris में 26% घर ऐसे ही खाली पड़े हुए हैं, लेकिन the irony is इतने फ्लैट्स empty होने के बावजूद भी paris में होमलेसनेस आज भी पीक पर है। वेल हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव और paris जो एक टॉप ट्रैवल डेस्टिनेशन है और हमेशा टूरिस्ट से जैम पैक दिखता है, उसी paris शहर के लाखों घर वीरान पड़े हुए हैं। इनफैक्ट कुछ 40,000 घरों में तो बिजली का कनेक्शन तक नहीं है। अब मजे की बात तो यह है कि paris गवर्नमेंट इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश तो कर रही है, लेकिन फिर भी काफी सारे चैलेंजेस फेस कर रही है। आखिर कैसे? वेल, सबसे पहले समझते हैं कि गवर्नमेंट क्या स्टेप्स ले रही है। Well, government basically rent culture को प्रमोट करने के लिए फ्लैट ओनर्स को फ्लैट के साथ ब्लैंकेट्स और क्रॉकरी जैसे बेसिक चीजें फ्री दे रही है। सो paris में खाली घरों को लेकर दो कॉन्सेप्ट्स है, वेकेंट और अनऑक्यूपाइड होम। अब वेकेंट होम का मतलब एक ऐसा घर जो अनफर्निश्ड है और पिछले 30 दिनों से खाली है। वहीं पर अनऑक्यूपाइड होम की अगर हम बात करें तो ऐसे घर जो फुल्ली फर्निश्ड तो है लेकिन उनमें कोई रहता ही नहीं है। और आज paris में ऐसे 17.4% यानी कि 2 लाख से भी ज्यादा अनऑक्यूपाइड घर है। एंड ऑन the contrary पूरे paris शहर में 3000 लोग होमलेस हैं। अब paris शहर के घर खाली होने की सबसे पहली बड़ी वजह है paris में चल रहे हाउसिंग क्राइसिस, यानी घरों की कमी। तो paris सिटी में ना लोगों की एवरेज सैलरी कुछ 2500 यूरोज है, लेकिन वहां के property prices on an average 10,500 euros per square metre से भी ज्यादा है। एंड माइंड you, पिछले 25 सालों में paris के प्रॉपर्टी प्राइसेस 400 गुना बढ़ गए। अब इसी परचेसिंग पावर के डिफरेंस के चलते आज मिडिल क्लास पेरिसियंस अपना खुद का घर अफोर्ड नहीं कर पा रहे। इसीलिए paris आज दुनिया की सबसे एक्सपेंसिव सिटी भी बन चुकी है। इंडिया की सबसे एक्सपेंसिव सिटी मुंबई के कंपैरिजन में paris के घर 197% ज्यादा महंगे हैं, which is a huge difference. और यही एक इंपॉर्टेंट रीजन है कि paris में मोस्ट ऑफ the apartments खाली पड़े। अब इससे यह तो बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि आज के डेट में paris में एक मिडिल क्लास का घर ओन करना काफी मुश्किल है और इसीलिए मोस्ट ऑफ the Parisian घर रेंट पर लेते हैं। सो paris में ना रेंट कल्चर काफी प्रोमिनेंट है और इसी वजह से वहां की गवर्नमेंट ने काफी स्ट्रिंजेंट लॉज बनाए हैं और रेंटेड फ्लैट्स को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया है। एक तो owner fully furnished flat rent कर सकता है या फिर अनफर्निश्ड को। अब इसमें भी काफी स्ट्रिक्ट रूल्स है। अगर ओनर फुल्ली फर्निश्ड फ्लैट को ऑफर करता है तो डेफिनेटली उसे कंपेरेटिवली ज्यादा रेंट यानी कि अप्रोक्सीमेटली 1200 यूरोस का रेंट मिलेगा। बट फर्निश्ड फ्लैट में गवर्नमेंट ये मेक श्योर करती है कि ओनर अपने टेनेंट को ब्लैंकेट्स, फ्रिज ये सब से लेकर क्रॉकरी तक सारी चीजें कंपलसरीली प्रोवाइड करे। और अगर इन फ्यूचर ये सारे आइटम्स अगर खराब हो जाए तो ओनर उसे भी रिप्लेस करके देगा। इन केस ओनर अगर ऐसा नहीं करता है तो टेनेंट के पास पूरा राइट होता है कि वो एग्जिस्टिंग रेंट अनफर्निश्ड फ्लैट के रेट्स के हिसाब से पे करे। सो ऑब्वियसली अनफर्निश्ड फ्लैट्स के रेंट paris में कम है, यहां पर कुछ 1000 यूरोस के करीब है। बट अनफर्निश्ड फ्लैट्स का ना एक और एक डिसएडवांटेज ये भी है कि उन फ्लैट्स की 70% रेंट अमाउंट टैक्सेबल होती है। वहीं फर्निश्ड फ्लैट्स को टैक्स बेनिफिट्स मिलते हैं, यानी कि उनका बस 50% रेंट अमाउंट ही टैक्सेबल होता है, प्लस इस टैक्सेबल अमाउंट में वो अपने एक्सपेंसेस को भी एक्सक्लूड कर सकते हैं। अब paris के खाली होने का दूसरा सबसे इंटरेस्टिंग रीजन है प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस। आज पूरे paris में कुछ घर इसीलिए भी बंद है क्योंकि वो इनहेरिटेंस लॉ के केस में फंसे हुए हैं। अब ऐसा इसीलिए क्योंकि paris में स्पाउस के डेथ के बाद प्रॉपर्टी डायरेक्टली डिपेंडेंट्स को ट्रांसफर नहीं की जाती है। वहां प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस का एक काफी लेंथी प्रोसेस होता है और कुछ केसेस में तो लोगों को पता भी नहीं होता कि उनके नाम पर कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी भी मौजूद है। कुछ ऐसे ही केस 2010 में साउथ france में हुआ था, जब एक 91 इयर्स की लेडी के मौत के बाद उसके फैमिली को यह पता चला कि उसके नाम पर एक फुल्ली फर्निश्ड अपार्टमेंट पहले से ही मौजूद है। और ऐसा ही एक सिमिलर स्ट्रिक्ट लॉ इंडिया में भी मौजूद है ताकि डेथ का मिसयूज करके बच्चे प्रॉपर्टी हड़प ना ले। और इस सब के पीछे मेन रीजन है प्रॉपर्टी के बढ़ते हुए रेट्स, क्योंकि आज एक landlord yearly on an average $97,000 तक कमाता है, लेकिन प्रॉपर्टी खरीद कर रेंट पर डालना हर किसी के लिए सेकेंड सोर्स ऑफ इनकम नहीं बन पाता। और इसीलिए यह जरूरी होता है कि आप दूसरे ऑप्शंस भी फिगर आउट करें, जैसे कि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना, कमोडिटीज एटसेट्रा में ट्रेड करना। आज मैं आपको एक ऐसे ही प्लेटफॉर्म के बारे में बता रहा हूं जो आपको एक सेकंड इनकम अर्न करने में हेल्प कर सकता है थ्रू ट्रेडिंग। इस प्लेटफॉर्म पर आपको सारे ट्रेडिंग नीड्स के सोल्यूशंस मिलेंगे और 2009 से 5 मिलियन लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं बात कर रहा हूं XM की। यहां पर आपको अलग अलग अकाउंट्स बना के ट्रेड करने का मौका मिलेगा on 8 asset class like stocks, crypto, commodities, energies etcetera with 1000 plus instruments, जैसे कि गोल्ड, करेंसीज, ऑयल एटसेट्रा। XM आपको देता है 1000:1 का लेवरेज, मतलब आपके अकाउंट में भले ही 10 रुपए हो लेकिन आप 10,000 तक की ट्रेड लगा सकते हो। इनके 99% ऑर्डर्स 1 सेकेंड से कम टाइम में एग्जीक्यूट हो जाते हैं। यही नहीं, XM आपको ट्रेडिंग जर्नी में पूरा हेल्प करता है एक डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर देकर, और साथ ही में आपको देता है कस्टमर सपोर्ट 24/7 इंग्लिश लैंग्वेज में और 24/5 लोकल लैंग्वेजेस में भी, जैसे कि हिंदी, तमिल और बांग्ला। इसके अलावा XM free trading education भी प्रोवाइड करता है अपने कस्टमर्स को, और इनके वेबिनार्स है right from basic knowledge of financial world to pro trading. XM पर आपको अप टू $5,000 का ट्रेडिंग बोनस मिलता है, सो आपके ट्रेडिंग कैपिटल को आप और भी बढ़ा सकते हो, जहां पर आपको फाइनेंशियल मार्केट्स के बारे में सब कुछ सिखाया जाता है। सिंपल है, first learn and then earn. So एक काफी इंटरेस्टिंग अपॉर्चुनिटी है to earn a second source of income. If you are interested, click on the link in the description below. And now let's jump back to the topic. तो paris में घर खाली होने का तीसरा बड़ा रीजन है Second homes. So second home आपके प्राइमरी रेसिडेंसी के अलावा एक दूसरा घर होता है जहां पर आप वीकेंड्स या वेकेशन मनाने जाते हो। और paris में ऐसे 1,26,000 घर सेकेंड होम्स है, यानी कि खाली है। एंड इंटरेस्टिंगली paris के इन सेकेंड होम्स के मेजॉरिटी ओनर्स फॉरेन नेशनल्स है, जिसका मतलब एक पर्टिकुलर वेकेशन टाइम पर ही यहां पर घर ओपन होता है। और इसीलिए अगर आप देखोगे तो वेकेशन टाइम के अलावा ये घर आपको मोस्टली वेकेंट ही दिखेंगे। पर इसमें भी एक प्रॉब्लम है, ऐसे सेकेंड होम्स की वेकेंसी को अवॉइड करने के लिए Paris government second home taxes impose करती है। अब इन्हीं टैक्सेस से बचने के लिए कुछ Homeowners अपने अपार्टमेंट्स को शॉर्ट टर्म रेंटल पर दे देते हैं। सो paris में रूल है कि लीगली आप साल के 120 दिनों के लिए अपने घर को रेंट पर दे सकते हो, लेकिन इस लिमिट के ऊपर रेंट करने के लिए आपको अथॉरिटीज की परमिशन लगती है। और इनफैक्ट उस प्रॉपर्टी को भी रेजिडेंशियल से होटल एकोमोडेशन में कंसिडर किया जाता है, जिसके और भी हायर टैक्सेस लगते हैं। और इसीलिए most of the second home owners अपने फ्लैट को वेकेंट रखना ज्यादा प्रेफर करते हैं। लेकिन वो बात अलग है, कई सारे पेरिसियंस ने इसका भी एक लूप होल ढूंढा है, क्योंकि वहां के Homeowners अब घरों को एयरबीएनबी पे लिस्ट कर रहे हैं। अब एयरबीएनबी जैसे you may know एक प्रॉपर्टी लीजिंग प्लेटफॉर्म है जिसमें ओनर्स अपने फ्लैट को 150 से 300 यूरोस के पर डे रेंट रेट पर रेंट कर सकते हैं। एंड माइंड you, ये डील उनके लिए काफी प्रॉफिटेबल भी है, क्योंकि जहां एक महीने में मोस्टली रेंटल से वो 1000 से 1500 यूरोस कमाते हैं, वहीं पर एयरबीएनबी के शॉर्ट टर्म रेंटल से वो सीधा डबल यानी 3000 से 5000 यूरोस तक कमा लेते हैं। और इसीलिए paris में शॉर्ट टर्म रेंटल्स की पॉपुलैरिटी काफी बढ़ रही है। And as a matter of fact इतनी बढ़ चुकी है कि आज paris में 78,000 एयरबीएनबी प्रॉपर्टीज मौजूद है, जो बाय the way दुनिया में किसी भी सिटी से सबसे ज्यादा है। वेल, paris पहले से ही सेकेंड होम डेस्टिनेशन नहीं था, उसके ऐसा बनने की एक काफी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है। तो देखो, किसी भी एरिया को मॉडर्न वे में रिकंस्ट्रक्ट करने के बाद जब वहां पर हायर लिविंग स्टैंडर्ड वाली कम्युनिटीज आकर रहती है तो उस प्रोसेस को जेंट्रिफिकेशन कहते हैं। और paris के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। 19th century के पहले paris में वर्किंग क्लास रहा करती थी, लेकिन फिर साल 1870 में French emperor Napoleon III ने जॉर्जस यूजीन हॉसमैन नाम के एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर को paris के रिनोवेशन, जिसे the renewal of Paris कहा गया, उसकी जिम्मेदारी सौंपी। इसके तहत हॉसमैन ने पुराने पेरिसियन बिल्डिंग्स और एवेन्यूज को तोड़कर कंप्लीटली नया बनवाया, जिससे paris वेल्दी और रिच टूरिस्ट को और भी ज्यादा अपीलिंग लगे। अब इससे हुआ ये कि paris का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग काफी हाई हो गया, लेकिन इस हाई स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को वहां के वर्किंग क्लास अफोर्ड नहीं कर पाए और वो सिटी के आउटस्कर्ट्स में शिफ्ट होने लग गए। अब जेंट्रिफिकेशन के दो आउटकम्स होते हैं, एक तो पॉजिटिव आउटकम जिसमें जेंट्रिफिकेशन से सिटी में नए इन्वेस्टमेंट्स आते हैं और उन नेग्लेक्टेड एरियाज का भी इकोनॉमिक ग्रोथ होता है। लेकिन यहां पर एक दूसरा नेगेटिव आउटकम भी होता है जिसमें वो एरिया या सिटी सडनली काफी ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाती है। वेल, paris के केस में नेगेटिव आउटकम ज्यादा स्ट्रांगली हिट किया और ये भी paris के empty होने का एक मेजर रीजन है, क्योंकि जैसे मैंने कहा सब कुछ अफोर्डेबिलिटी के बाहर हो गया और इसीलिए मिडिल क्लास पेरिसियन सिटी के आउटस्कर्ट्स में सेटल होने लगे और मेन सिटी में सिर्फ रिच सेकेंड होम इन्वेस्टर्स के ही घर रह गए। अब इसका बेस्ट एग्जाम्पल है paris का ल मराय नेबरहुड, जो किसी वक्त में ना paris के वर्किंग क्लास का हब हुआ करता था। स्पेशली यहां पर ज्यूइश कम्युनिटी रहा करती थी, लेकिन आज यही नेबरहुड paris का सबसे एक्सपेंसिव और फैशनेबल एरिया बन गया है। Now obviously friends, इस सबसे paris गवर्नमेंट भी चिंता में ही है और इसीलिए उन्होंने इस हाउसिंग क्राइसिस को टैकल करने के लिए कुछ सॉल्यूशंस भी ढूंढे हैं, जिसमें सबसे पहले तो उन्होंने फर्स्ट टाइम घर लेने वाले पेरिसियंस के लिए 10,000 यूरोस का ग्रांट दिया है, जिससे कि उन्हें घर खरीदने में हेल्प हो सके। और ग्रांट के अलावा गवर्नमेंट खुद हाउसिंग लोन्स भी प्रोवाइड कर रही है, वो भी बैंक से कम इंटरेस्ट पर। And not just low interest loans, Parisian government तो प्रेट अ टॉक्स जीरो और पीटीजी नाम के एक स्कीम के अंडर इंटरेस्ट फ्री लोन्स तक देती है। बेसिकली पीटीजी ऐसे लोगों को मिलता है जिनके ऊपर ऑलरेडी लोन्स है और वो नया घर परचेज करना चाहते हैं। और फ्रेंच गवर्नमेंट की अगर बात करें तो वो भी paris में सोशल हाउसिंग यानी सब्सिडाइज घर बना रही है, लेकिन घर बनाने के साथ उन्होंने सेकेंड होम्स को रेंट पर देने के लिए एंकरेज करने के लिए जोन टेंडू लॉ भी पास किया है। और इस लॉ के तहत जिन एरिया में हाउसिंग की डिमांड सबसे ज्यादा है लेकिन हाउसिंग की शॉर्टेज है, ऐसे एरियाज में local government vacant second homes पर 60% एडिशनल टैक्स इंपोज करती है। यानी सिंपली समझे तो किसी वेकेंट प्रॉपर्टी का टैक्स है 100 यूरोस, तो ओनर को इस पर 60 यूरोस यानी कि टोटल 160 यूरो का टैक्स भरना पड़ेगा अगर वो अपना घर खाली रखता है तो। अब अगर देखा जाए ना फ्रेंड्स, तो europe में paris ही सिर्फ एक ऐसी सिटी नहीं है जो empty है। इसके अलावा भी कुछ और यूरोपियन सिटीज है जैसे कि एम्स्टर्डम और वियना, लेकिन उनके प्रॉब्लम से डील करने के लिए उनकी गवर्नमेंट ने दूसरे अलग अलग इनोवेटिव वेज निकाले हैं। जैसे एम्स्टर्डम में लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए घर खाली रखने पर ओनर को 9000 यूरोस का फाइन पे करना पड़ता है और इसके अलावा वहां की गवर्नमेंट पुरानी बिल्डिंग को रीयूज भी करती है। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है ये एम्स्टर्डम बेस्ड घर जो पहले एक जिम्नेशियम हुआ करता था, और ये भी वियना की गवर्नमेंट बिल्डिंग जिसमें पहले कॉमर्स डिपार्टमेंट ऑपरेट करता था, लेकिन उनके शिफ्ट होने के बाद इस पूरे बिल्डिंग को आज अलग अलग पर्पस के लिए रेंट किया जाता है। लेकिन फ्रेंड्स, आज के तारीख में europe के कुछ सिटीज में घर भले ही खाली हो, बट उनकी सिटी प्लानिंग और ट्रांसपोर्टेशन इतने इंसेनली प्लान्ड है कि आप कोई भी यूरोपियन सिटी को किसी भी और दूसरे डेवलप्ड कंट्री जैसे कि इवन अमेरिका से कंपेयर करोगे तो भी आपको मेजर डिफरेंस दिखेगा। यूरोपियन सिटीज इतने पिक्चर परफेक्ट, फोटोशॉप एडिटेड आखिर कैसे दिखते हैं? मानो जैसे किसी ने इनकी पेंटिंग बनाई हो। ये europe कैसे कर पाया? इस वीडियो में मैंने ये पूरा कवर किया डिटेल में, europe की पॉलिसीज क्या थी और किस तरीके से europe इतना एडवांस बन पाया। सो वीडियो को चेकआउट करना मत भूलना, आपको काफी नॉलेज मिलेगा। और अगर इस वीडियो को देखकर आपको मजा आया तो एक लाइक जरूर ठोकना, Get Set Fly Fact channel को भी सब्सक्राइब भी कर लो और बेल नोटिफिकेशन दबाओ ताकि आगे आने वाली ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आप कभी भी मिस ना करो। As always friends, stay curious, keep learning and keep growing. Jai Hind.